अस्सलाम वालेकुम जी, Ahmed Qayyum बात कर रहा हूँ। आज के Webflow के इस लेसन में हम देखेंगे कि Webflow के अंदर CMS filters किस तरह से अप्लाई किए जा सकते हैं। तो हमारे पास एक डेमो है, यहाँ पे मैं सिंपल डिफरेंट कैटेगरीज़ की डिफरेंट फ़िल्टर्स की सिलेक्शन करता हूँ और नीचे आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो रिज़ल्ट्स हैं वो चेंज होते हुए नज़र आ रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं मल्टीपल फ़िल्टर्स की सिलेक्शन भी कर सकता हूँ या मैं एक फ़िल्टर की एक फ़िल्टर की सिलेक्शन की मदद से अपने रिज़ल्ट्स को चेंज कर सकता हूँ। तो अब ये किस तरह से काम कर रहा है, इसके लिए हम यूज़ करेंगे CMS filter attributes by Finsweet। तो ये लिंक मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगा, आप इसको जाके चेक मज़ीद चेक कर सकते हैं। तो हम इसके स्टेप वन के ऊपर आते हैं। तो स्टेप वन के अंदर वो हमें कहता है कि स्क्रिप्ट कोड को कॉपी करें और अपने पेज के हेड सेक्शन में जाके पेस्ट कर दें। तो ये हमारे पास Webflow का प्रोजेक्ट है। मैं इस पेज के अंदर आता हूँ, मैं यहाँ पे जाके इस पेज की सेटिंग्स को ओपन करता हूँ और मैं इसके हेड के सेक्शन में इस स्क्रिप्ट कोड को पेस्ट करके यहाँ से सेव कर देता हूँ। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आते हैं। नेक्स्ट स्टेप में वो हमें ये कहता है कि आप एक ऐसी CMS collection list place करें। ये जो आपको नीचे जो कलेक्शन लिस्ट ये वाली नज़र आ रही है, इस कलेक्शन लिस्ट को प्लेस करें और इसके इसको एक एट्रीब्यूट असाइन करें जो कि इसने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो मैंने यहाँ पे एक कलेक्शन लिस्ट को किया जी प्लेस। ठीक है, और इस कलेक्शन लिस्ट को प्लेस करने के बाद अब ये डाटा इसमें किस तरह से नज़र आ रहा है, अगर आप ऑलरेडी फेमिलियर हैं कि CMS कलेक्शन से किस तरह से यहाँ पे उसकी इनपुट फील्ड्स को डिस्प्ले किया जा सकता है, जिसमें इमेज है, उसकी उसका टाइटल है, उसकी प्राइसिंग नोट्स हैं, उसका बटन टेक्स्ट है और उसका यूआरएल है। तो ये सब कुछ हमारे पास CMS से आ रहा है। ठीक है, so this is the title जो कि वहाँ पे नज़र आ रहा है, दिस ये प्राइसिंग नोट्स हैं, ये इसका बटन का टेक्स्ट है और ये उसका यूआरएल है। ठीक है, और यहाँ पे मैंने डिफरेंट कैटेगरीज को ऐड किया हुआ है। तो यहाँ पे हमने एक सिंपल एक CMS collection list create किया और इसको कनेक्ट कर दिया जी प्रोग्राम एंड इवेंट्स के साथ। ठीक है, और इसके बाद मैं इसके एट्रीब्यूट्स में जाता हूँ तो हमने यहाँ पे एक एट्रीब्यूट ऐड किया जो कि इसने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। सो आप यहाँ से सिंपल इसको कॉपी करें, इसके नाम की जगह पे इसको पेस्ट करें और नीचे वैल्यू आपने लिस्ट ही देनी है जो कि यहाँ पे मेंशनड है। ठीक है, इसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आते हैं। नेक्स्ट स्टेप में वो ये कहता है कि आप एक फॉर्म क्रिएट करें, एक फॉर्म ब्लॉक क्रिएट करें Webflow के अंदर और उसको आप ये एट्रीब्यूट्स असाइन करें। तो हमने बिल्कुल ऐसे ही किया, हमने यहाँ पे एक फॉर्म ब्लॉक क्रिएट किया और इस फॉर्म ब्लॉक को हमने एक एट्रीब्यूट असाइन कर दिया जो कि उसने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। ठीक है, ये सेकंड हमारे पास ये वाला स्टेप भी कंप्लीट हो गया। अब इस फॉर्म के अंदर अगर आप यहाँ पे देखें तो एक्चुअल में या ये एक्चुअल में चेक बॉक्सेस हैं।
और इन चेक बॉक्स की मदद से हम अपने रिजल्ट्स को चेंज कर सकते हैं। तो अगर आप ये चाहते हैं कि आप मल्टीपल ऑप्शंस को चेक ना कर सकें, एक वक्त में एक ही सेलेक्ट होना चाहिए, तो फिर आप यहाँ पे रेडियो बटन्स को यूज़ करेंगे। अगर आप फेमिलियर हैं रेडियो बटन्स किस तरह से काम करते हैं, चेक बॉक्सेस किस तरह से काम करते हैं, तो यू कैन ईजिली डिसाइड कि यहाँ पे आप किस तरह के फ़िल्टर्स को यूज़ कर सकते हैं। तो चेक बॉक्सेस, रेडियो बटन, ये सब कुछ एक फॉर्म का पार्ट होता है, इसलिए हमने यहाँ पे फॉर्म की मदद से अपने इन फिल्टर्स को प्लेस किया हुआ है। ठीक है, मैंने एक कलेक्शन लिस्ट को प्लेस किया, मैंने एक चेक बॉक्स को प्लेस किया, और इन चेक बॉक्सेस का जो टेक्स्ट है वो मैं इन कैटेगरी से यहाँ से पुल कर रहा हूँ। ठीक है, तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि हमारे पास चेक बॉक्स है, ये उसका टिक है, ये उसका टेक्स्ट है, और ये कैटेगरीज का नाम हम यहाँ पे डिस्प्ले कर रहे हैं। ठीक है, और इसको हमने यहाँ पे एट्रीब्यूट असाइन किया हुआ है। उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आते हैं। नेक्स्ट स्टेप हमारे पास ये है कि हमने एक आइडेंटिफायर एट्रीब्यूट प्लेस करना है। आप सिंपल इसको यहाँ से कॉपी करें। ठीक है, आपका जो फ़िल्टर है और उसका जो टेक्स्ट है इसके ऊपर आपने एक एट्रीब्यूट प्लेस करना है, ये वाला। ठीक है, यहाँ पे आप उसको पेस्ट करें और यहाँ पे आप कोई भी नाम रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे कैटेगरी नाम रखा हुआ है और इस नाम को आपने याद रखना है क्योंकि हम इसको एक और जगह पे भी यूज़ करेंगे। ठीक है, उसके बाद मैंने यहाँ पे एक और C M S collection list को प्लेस किया हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये फॉर्म ब्लॉक है। ठीक है, यहाँ पे आप देखें तो ये इस वक्त हिडन है, मैं इसको यहाँ से जाकर डिस्प्ले कर लेता हूँ। तो ये एक और C M S filter collection है और ये एक C M S collection item के अंदर प्लेस्ड है। ये आपको यहाँ से दिखाता हूँ। ठीक है, एक C M S collection item के अंदर प्लेस है और हमने जो प्रोग्राम की कैटेगरीज हैं उसको यहाँ पर डिस्प्ले करने के लिए इस सी एम एस कलेक्शन का इस्तेमाल किया हुआ है। और ये जो एट्रीब्यूट है ये हम इस टेक्स्ट के ऊपर अप्लाई करेंगे, जो कैटेगरीज वाला टेक्स्ट है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये मैंने दोबारा से सेम उसी को इस्तेमाल किया हुआ है। ठीक है, कैटेगरी का नाम वही यूज़ करूँगा, आप कोई भी नाम रख सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है जो इस टेक्स्ट के ऊपर आप एट्रीब्यूट्स को ऐड करेंगे, और ऊपर वाला आपने सेम रखना है। ठीक है, और इसको मैं यहाँ से कर देता हूँ जी हाइड, क्योंकि मैं इसकी मदद से अपने रिजल्ट्स को तो चेंज करूँगा लेकिन मैं इसको दिखाना नहीं चाहता अपने पेज के ऊपर, तो मैंने इसको यहाँ से हाइड कर दिया। ठीक है, ये हमारे पास एक और स्टेप हो गया। सो दैट्स ऑल. इस अब इसकी मदद से आप अपने जो फ़िल्टर्स हैं उनको आ, वो वर्किंग में आ सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो कि डिस्कस करना ज़रूरी है वो ये है कि आप चेक बॉक्सेस को बाय डिफ़ॉल्ट चेक बॉक्सेस एक बड़े अजीब तरीके से, मैं आपको यहाँ पे एक ऐड करके दिखाता हूँ।
हम एक चेक बॉक्स इसमें प्लेस करते हैं। So by default check boxes का जो स्टाइल होता है वो इस तरह से होता है, लेकिन हमने उसको इस तरह के स्टाइल में किस तरह कन्वर्ट किया है, सो हम ये चेक करते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे इसको ओपन करता हूँ और मैं यहाँ पे जाके अगर आप देखें तो मैं इसकी जाता हूँ जी सेटिंग्स के अंदर, और यहाँ पे जाके जो इसका स्टाइल है उसको हमने डिफ़ॉल्ट नहीं करना। ठीक है, डिफ़ॉल्ट में कुछ इस तरह से नज़र आ रहा है, हम उसको कस्टम कर लेते हैं। जब आप कस्टम करेंगे, चलें इसको मैं एक दफ़ा डिफ़ॉल्ट करता हूँ और आपको यहाँ से जाके दिखाता हूँ। मैं जब इसके इस स्टाइल में आऊँगा तो आपको यहाँ पे एक स्टेट कम नज़र आ रही है जो कि चेक्ड स्टेट है, क्योंकि हम डिफ़ॉल्ट यूज़ करें तो हम उस स्टेट को स्टाइल नहीं कर सकते। मैं यहाँ पे कस्टम करता हूँ और इसके बाद मैं यहाँ पर आता हूँ तो इसकी एक्चुअल में स्टेट चेंज होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसकी चेक्ड स्टेट यहाँ पे अब आपके पास अवेलेबल है, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। लेकिन हम इसका चेक स्टेट का भी डिफ़ॉल्ट डिज़ाइन यूज़ नहीं करेंगे, आ, हम सिंपल सब कुछ ज़ीरो ज़ीरो कर देंगे। We do not need anything from this state. हम वापस नन के ऊपर आते हैं। हम करेंगे ये कि हम इस चेक बॉक्स फील्ड को एक क्लास असाइन करेंगे इस एक्टिव, और हम इसको एक स्टाइल असाइन करेंगे कि जब ये चेक बॉक्स एक्टिव होगा तो ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। ठीक है, आप इसको कुछ भी रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ इसकी सेट की हुई हैं और मैं यहाँ से फ़िलहाल इसको रिमूव कर देता हूँ। अब यहाँ पे हम एक और एट्रीब्यूट का यूज़ करेंगे and that is this active class. ठीक है, एग्जांपल आप देख सकते हैं कि हमने अपनी अपनी मर्ज़ी से एक क्लास कॉम्बो क्लास क्रिएट की, उसको एक नाम असाइन किया इज़ एक्टिव. आप कोई भी नाम रख सकते हैं। और इज़ एक्टिव रखने के बाद हमने अपना स्टाइल अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रखा और उसके बाद हम इस एट्रीब्यूट को यूज़ करेंगे। ठीक है, मैं इस पर क्लिक कॉपी करूँगा इस क्लास जो भी नाम हमने रखा है, और हम इस लेबल के ऊपर आके इसके एट्रीब्यूट्स में इसको जो सा है वो एक्टिव क्लास असाइन कर देंगे कि जब ये ऑप्शन चेक होगी तो इसके इसका जो स्टाइल है वो किस तरह से होना चाहिए। ठीक है, अब ये सब कुछ कैसे काम कर रहा है, ये जो आपने यहाँ पर स्क्रिप्ट यूज़ किया था, अब इस स्क्रिप्ट की मदद से ये जो आप नाम यूज़ कर रहे हैं अपने एट्रीब्यूट्स के, तो इसकी मदद से वो आइडेंटिफाई कर रहा है कि एक्चुअल में आप क्या करना चाह रहे हैं, और सिस्टम ऑलरेडी अंडरस्टैंड करता है फिनस्वीट का कि आ, जब जिस एलिमेंट के ऊपर ये एट्रीब्यूट अप्लाई हो जाएगा तो मैंने क्या करना है। आ, तो ये सारा कमाल इस स्क्रिप्ट का है जो कि हमने यहाँ पे हेड सेक्शन में कॉपी किया था, पेस्ट किया था। ठीक है, तो इस तरह से आप अपने चेक बॉक्स को रीडिज़ाइन कर सकते हैं। मैं अगर आपको यहाँ पे दिखाऊं तो मैंने चेक बॉक्स को विड्थ सौ फ़ीसद दी हुई है, हाइट सौ फ़ीसद दी हुई है, इसको एब्सोल्यूट रख के आ, बिल्कुल ही मैंने लास्ट वाली ऑप्शन यूज़ किया, इसको फुल किया हुआ है, ठीक है। और बाकी आ, आप डिफरेंट तरह के स्टाइल्स प्लेस कर सकते हैं, so it's all up to you. तो हम इसको यहाँ से करते हैं जी पब्लिश और इसका रिज़ल्ट चेक करते हैं, ठीक है। इसको करते हैं जी पब्लिश, इसको करते हैं विज़िट, और यहाँ पे जाके तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ मिडिल एंड हाई स्कूल, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे पास रिजल्ट्स फ़िल्टर हो रहे हैं। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ जी कॉलेज एंड प्रोफेशनल्स, तो हमारे पास रिजल्ट्स इसके फ़िल्टर हो रहे हैं। तो आप कुछ इस तरह से इसको क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप, मैं जो डेमो आपको दिखाया था यहाँ पे रीसेट की ऑप्शन भी मौजूद है, तो ये आप किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। So let's get back to the C M S filter by Finsweet. यहाँ पे आपको एक एट्रीब्यूट नज़र आएगा रीसेट के नाम से, ये कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे उसने एक डेमो भी दिखाया हुआ है। सिंपल आप कोई भी लिंक ब्लॉक प्लेस करें और उस लिंक ब्लॉक या लिंक टेक्स्ट के ऊपर ये एट्रीब्यूट असाइन करें और जब भी वो उस पर कोई यूज़र क्लिक करेगा तो आ, वो उसको रीसेट कर देगा। So this is how you can actually use Finsweet CMS filters in your Webflow project. तो आप जहाँ भी इसको यूज़ करें, जहाँ भी अप्लाई करें, तो मेरे साथ लाजमी शेयर करें। So looking forward, thank you so much.